Someone else can come tomorrow and say that they don't like Mahatma Gandhi and want his photograph removed from currency notes. Hello दोस्तों, my name is Tahir Mansuri and you are watching KNOWLEDGE NEVER DIES. दोस्तों, हमारा ये भारत मुल्क इंडिया कंट्री, ये एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। डेमोक्रेटिक कंट्री में आप जब चाहे, चाहे वो जुडिशल बॉडी हो या गवर्नमेंट बॉडी हो, उनको क्वेश्चन के सर्कल में ला सकते हो, उनसे सवाल पूछ सकते हो। और ऐसी ही एक मिसाल देखने को मिली है केरला हाईकोर्ट में, जब एक पिटीशन डाली गई। एक कांग्रेस के वर्कर है जिन्होंने ये पिटीशन डाली है कि जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन के जो सर्टिफिकेट होते हैं उस पर जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की फ़ोटो है, ये फंडामेंटल राइट का वॉलेशन होता है इससे, तो इसको हटाना चाहिए, इस फ़ोटो को हटाना चाहिए। उनका कहना ये है कि जो प्राइम मिनिस्टर की, अ, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया की फ़ोटो है कोविड नाइन्टीन के वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट पे, उसको हटाया जाए, क्योंकि ये वायलेशन होता है जो मूल अधिकार है, अ, जो भारत के निवासी है उनके मूल अधिकार का हनन है, उनका ये कहना था। इसी किस्म का एक केस, अ, केरला हाईकोर्ट के अलावा बॉम्बे हाई कोर्ट में भी आया है, जिस पर, अ, बॉम्बे हाई कोर्ट ने कहा है कि यूनियन की तरफ से कोई जिम्मेदार व्यक्ति या एडवोकेट इस पर जवाब दे, इस पिटीशन का जवाब दे। जब ये बात चल रही थी केरला हाई कोर्ट में, तो केरला हाई कोर्ट के जो जज है उन्होंने ये रिमार्क दिया, उन्होंने ये बात कही कि आपको अपने प्राइम मिनिस्टर को इस किस्म के सवाल के घेरे में नहीं लाना चाहिए। उसकी वजह ये है कि he is a prime minister of our country, ये हमारे कंट्री के प्राइम मिनिस्टर है, not the prime minister of other country. ये किसी बाहर के मुल्क के क-, प्राइम मिनिस्टर तो नहीं है जिनकी वजह से आपको शर्म आ रही है कि ये वैक्सीन के सर्टिफिकेट पे इनकी तस्वीर मौजूद की क्यों है। इसके अलावा जस्टिस एन नागरेश, उन्होंने ओरली रिमार्क किया है इस बात को कि कल को आप उठोगे या कोई दूसरा व्यक्ति उठेगा, कहेगा कि, अ, भारत की जो करेंसी नोट पर महात्मा गांधी जी की फ़ोटो है या पिक्चर है उसको हटाया जाए क्योंकि हम उनको पसंद नहीं करते, तो क्या आप इनको हटा दोगे? तो इस बात का जवाब देते हुए जस्टिस एन नागरेश के इस रिमार्क का जवाब देते हुए पेटिशनर के एडवोकेट ने ये बात कही कि जो, अ, महात्मा गांधी जी की फ़ोटो है करेंसी के नोट पर, ये आरबीआई की रेगुलेशंस के मुताबिक है, लेकिन कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के सर्टिफिकेट पर जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया की फ़ोटो है इसका कोई स्टैट्यूटरी प्रोविज़न नहीं है। तो वहाँ पर ये बात रखना, एडवोकेट ने कहा है पेटिशनर के जज को कि वहाँ पर ये बात रखना उसूली तौर पर बैठता नहीं है। तो इस किस्म की बातें इस कोर्ट में देखने को मिली है, जिस पर अगले वक्त या नेक्स्ट टाइम क्या हियरिंग होती है वो भी देखना पड़ेगा। तो ये मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ।
उन्होंने बुनियादी जो बातें, उसूली बातें रखी थी पेटिशनर ने, सबसे पहले उन्होंने ये बोला था कि it is a violation of fundamental right. मैंने बताया कि वो ये कह रहे हैं कि ये बुनियादी जो हक होता है, मूल अधिकार जो होता है, उसका वायलेशन है। पेटिशनर ने ये कहा है कि जब मोदी जी की फ़ोटो आएगी तो ये बुनियादी अधिकार का हनन है। थर्टीन दिसंबर को ये बात का जवाब दिया गया था केरला हाई कोर्ट की तरफ से कि इसमें ये कहा गया था, हाई कोर्ट ने ये कहा गया था कि why petitioner should be ashamed of PM's photo and court said the petitioner was wasting judicial time. ये भी कोर्ट ने कहा कि जो पेटिशनर है ये जुडिशियल टाइम को वेस्ट कर रहे हैं, ऐसा इनको नहीं करना चाहिए, ये सब बातें उन्होंने कही है। Initially the court was hearing a plea by Mister Peter, a Congress worker who work for the people's right to information. Uh, PM's photo on his vaccine certificate is a violation of his fundamental right. उन्होंने ये बात की थी कि, uh, फंडामेंटल राइट का मिस्टर पीटर जो है, तो उन्होंने ये कहा था कि फंडामेंटल राइट का इससे हनन होता है। कोर्ट ने जवाब दिया था कि he is our prime minister, he is our prime minister, not a prime minister of any other country. He came to power through our mandate, यानी उनको बहुमत से उनको पावर दी गई है, लोगों ने चुना है। Merely because you have a political difference you can not challenge this, कि जब आपके पास में सिर्फ एक पॉलिटिकल डिफरेंस हो तो इस बुनियाद पर आप, अ, इस मामलात को चैलेंज नहीं कर सकते हो। It is a personal belief of prouding movement of PM's photo. Justice N Nagaresh then remark orally that someone else come, someone else can come tomorrow and say that they don't like Mahatma Gandhi and want his photograph removed from currency notes. जैसे मैंने बताया था कि, अ, ओरली रिमार्क किया गया था जस्टिस एन नागरेश की तरफ से, कल को कोई व्यक्ति आएगा कहेगा कि महात्मा गांधी जी की भी फ़ोटो जो लगी है उसको हटा दिया जाए क्योंकि हमें ये पसंद नहीं है करेंसी की नोट पर, तो आप क्या करोगे, क्या हटा दोगे? तो इस पर पेटिशनर के जो एडवोकेट है अजीत रॉय, उन्होंने जवाब ये दिया है कि जो, अ, का-, करेंसी के नोट पर महात्मा गांधी जी की फ़ोटो है ये एक आरबीआई रेगुलेशंस के मुताबिक है, इस पर एक बाकायदा एक कानून है जिसके हिसाब से महात्मा गांधी जी की फ़ोटो इंडियन करेंसी नोट पर यूज़ की जाती है। लेकिन वैक्सीन के जो सर्टिफिकेट पर, अ, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया की फ़ोटो है, इसका कोई स्टैट्यूटरी प्रोविज़न नहीं है, इसका कोई कानून नहीं है, तो लिहाजा वहाँ की वजह से यहाँ पर ये बात फिट करना ये बैठता नहीं है। अजीत रॉय ने ये बात की है। तो दोस्तों ये सारी बातें इसमें हुई है, देखते हैं नेक्स्ट हियरिंग में क्या बात होती है और बॉम्बे हाई कोर्ट में जो इसी किस्म की जो पिटीशन को डाला गया है उस पर क्या जवाब दिया जाता है, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग होगा। तो इसी तरीके से लॉ से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल KNOWLEDGE NEVER DIES को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक ज़रूर करें। Thank you very much.